हेलो दोस्तों, जय मसीह की। मेरा नाम है Vineesh Masih. Beautiful Bible stories में आप सभी का स्वागत है।
कि मूसा की मृत्यु के बाद इसराइलियों का नेतृत्व करने वाले यहोशू की कहानी। मूसा के जीवित रहते हुए तो वह एक साधारण जैसा था, परंतु जब परमेश्वर ने उसे चुना कि वह मूसा के बाद इसराइलियों का नेतृत्व करे, तब वह एक शक्तिशाली योद्धा बन गया और उसके जीवन काल के दौरान एक ऐसी घटना घटी जो सच में एक आश्चर्यजनक घटना थी। तो वो क्या घटना थी, आज इस वीडियो में देखेंगे। इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें, जिससे हमारा विश्वास अपने परमेश्वर पर और भी ज़्यादा बढ़ सके। यदि अभी तक आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को भी दबा दीजिए, जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको जल्द मिलने पाए। तो आइए वीडियो स्टार्ट करते हैं। ये कहानी हमें मिलती है यहोशू नामक पुस्तक के दसवें अध्याय में। यहोवा के दास मूसा की मृत्यु के बाद यहोवा ने उसके सेवक यहोशू से, जो नून का पुत्र था, कहा कि मेरा दास मूसा मर गया है, इसलिए अब तो उठ, कमर बांध और इस सारी प्रजा समेत यरदन पार होकर उस देश को जा, जिसे मैं उनको अर्थात इस्राएलियों को देता हूँ। इस वचन के अनुसार जो मैंने मूसा से कहा, जिस जिस स्थान पर तुम पाँव धरोगे वह सब मैं तुम्हें दे देता हूँ, और जैसा मैं मूसा के संग रहा वैसा ही तेरे संग भी रहूँगा, और तेरे जीवन भर कोई तेरे सामने ठहर ना सकेगा। तभी से यहोशू परमेश्वर की आज्ञा को पाकर इस्राएलियों को लेकर कनान देश की ओर बढ़ चला। जब वे आगे बढ़ रहे थे तब यरीहो का राजा उनसे बलवा किया, जिसके दौरान वे सब परमेश्वर की सामर्थ से वहां पर जीत हासिल किए और आगे बढ़ चले। परंतु आगे आने पर एक छोटा सा नगर ए नगर था, जिसमें के लोग थोड़े होने के बावजूद भी इस्राएलियों से जीत गए, क्योंकि इस्राएलियों ने समर्पण की वस्तु में से कुछ छिपा लिया था। पता करने पर मालूम हुआ कि आकान नामक इस्राएली ने परमेश्वर की बातों को ना मानकर लालच किया और समर्पण की वस्तु में से कुछ छिपा लिया। इसके कारण वे सब एक छोटे से नगर ए से हार गए थे। परंतु इस्राएलियों के पश्चाताप के बाद वे फिर से ए नगर पर जीत हासिल किए हुए आगे बढ़ती की ओर चले जा रहे थे। तब जब यरूशलेम के राजा अदोनी सेदेक ने सुना कि यहोशू ने ए को ले लिया और उसका सत्यानाश कर डाला है, और जैसा उसने यरीहो और उसके राजा से किया था वैसा ही ए और उसके राजा से भी किया है, और यह भी सुना कि गिबोन के निवासियों ने इस्राएलियों से मेल किया और उनके बीच रहने लगे हैं, तब वे बहुत डर गए, क्योंकि गिबोन बड़ा नगर वरन नाज नगर के तुल्य भी था।
और ए नगर से बड़ा था और उसके सब निवासी शूरवीर थे। इसलिए यरूशलेम के राजा अदोनी-सिदेक ने हेब्रोन के राजा होहाम, यरमूत के राजा पिराम, लाकीश के राजा यापी और एग्लोन के राजा दबीर के पास ये कहला भेजा कि मेरे पास आकर मेरी सहायता करो और चलो हम गिबोन को मारें, क्योंकि उसने यहोशू और इस्राएलियों से मेल कर लिया है। इसलिए यरूशलेम, हेब्रोन, यरमूत, लाकीश और एग्लोन के पांचों एमोरी राजाओं ने अपनी अपनी सारी सेना इकट्ठी करके चढ़ाई कर दी और गिबोन के सामने डेरे डालकर उससे युद्ध छेड़ दिया। यह युद्ध देखकर गिबोन के निवासियों ने गिलगाल की छावनी में यहोशू के पास यूं कहला भेजा, अपने दासों की ओर से तू अपना हाथ ना हटाना, शीघ्र हमारे पास आकर हमें बचा ले और हमारी सहायता कर, क्योंकि पहाड़ पर रहने वाले एमोरियों के सब राजा हमारे विरुद्ध इकट्ठे हुए हैं। तब यहोशू सारे योद्धाओं और सब शूरवीरों को संग लेकर गिलगाल से चल पड़ा। और यहोवा ने यहोशू से कहा, उनसे मत डर, क्योंकि मैंने उनको तेरे हाथ में कर दिया है। उनमें से एक पुरुष भी तेरे सामने टिक ना सकेगा। तब यहोशू रातों रात गिलगाल से जाकर एकाएक उन पर टूट पड़ा। तब यहोवा ने ऐसा किया कि वे इस्राएलियों से घबरा गए और इस्राएलियों ने गिबोन के पास उनका बड़ा संहार किया और बेथेरोन के चढ़ाव पर उनका पीछा करके अजेका और मकेदा तक उनको मारते गए। फिर जब वे इस्राएलियों के सामने से भागकर बेथेरोन की उतराई तक आए, तब अजेका पहुंचने तक यहोवा ने आकाश से बड़े बड़े पत्थर उन पर बरसाए और वे मर गए। जो ओलों से मारे गए उनकी गिनती इस्राएलियों की तलवार से मारे हुओं से अधिक थी। उस समय अर्थात जिस दिन यहोवा ने एमोरियों को इस्राएलियों के वश में कर दिया, उस दिन यहोशू ने यहोवा से इस्राएलियों के देखते इस प्रकार कहा, हे सूर्य, तू गिबोन पर और हे चंद्रमा, तू अय्यालोन की तराई के ऊपर थमा रह। और सूर्य उस समय तक थमा रहा और चंद्रमा उस समय तक ठहरा रहा जब तक उस जाति के लोगों ने अपने शत्रुओं से बदला ना लिया। और सूर्य आकाशमंडल के बीचों बीच ठहरा रहा और लगभग चार पहर तक ना डूबा। ना तो उससे पहले कोई ऐसा दिन हुआ और ना उसके बाद जिसमें यहोवा ने किसी पुरुष की सुनी हो, क्योंकि यहोवा तो इज़राइल की ओर से लड़ता था। तब यहोशू सारे इस्राएलियों समेत गिलगाल की छावनी को लौट गया। अब वे पांचों राजा भागकर मकेदा के पास की गुफा में जा छिपे। तब यहोशू को यह समाचार मिला, पांचों राजा मकेदा के पास की गुफा में छिपे हुए हमें मिले हैं। यहोशू ने कहा, गुफा के मुंह पर बड़े बड़े पत्थर लुढ़काकर उनकी देखभाल के लिए मनुष्यों को उसके पास बैठा दो, परंतु तुम मत ठहरो। अपने शत्रुओं का पीछा करके उनमें से जो जो पिछड़ गए हैं उनको मार डालो। उन्हें अपने अपने नगर में प्रवेश करने का अवसर ना दो, क्योंकि तुम्हारे परमेश्वर यहोवा ने उनको तुम्हारे हाथ में कर दिया है।
जब यहोशू और इजरायली उनका संहार करके उन्हें नष्ट कर चुके और उनमें से जो बच गए, वे अपने अपने गढ़ वाले नगर में घुस गए। तब सब लोग मकेदा की छावनी को यहोशू के पास कुशल क्षेम से लौट आए और इस्राएलियों के विरुद्ध किसी ने जीभ तक नहीं हिलाई। तब यहोशू ने आज्ञा दी, गुफा का मुंह खोलकर उन पांचों राजाओं को मेरे पास निकाल ले आओ। उन्होंने ऐसा ही किया और यरूशलेम, हेब्रोन, यरमूत, लाकीश और एग्लोन के उन पांचों राजाओं को गुफा में से उसके पास निकाल ले आए। जब वे उन राजाओं को यहोशू के पास निकाल कर ले आए, तब यहोशू ने इस्राएल के सब पुरुषों को बुलाकर अपने साथ चलने वाले योद्धाओं के प्रधानों से कहा, निकट आकर अपने अपने पाँव इन राजाओं की गर्दनों पर रखो। और उन्होंने निकट जाकर अपने अपने पाँव उनकी गर्दनों पर रखे। तब यहोशू ने उनसे कहा, डरो मत और ना तुम्हारा मन कच्चा हो, हियाव बांधकर दृढ़ हो, क्योंकि यहोवा तुम्हारे सब शत्रुओं से जिनसे तुम लड़ने वाले हो ऐसा ही करेगा। इसके बाद यहोशू ने उनको मरवा डाला और पांच वृक्षों पर लटका दिया और वे साँझ तक उन वृक्षों पर लटके रहे। सूर्य डूबते डूबते यहोशू से आज्ञा पाकर लोगों ने उन्हें उन वृक्षों पर से उतारकर उसी गुफा में जहां वे छिप गए थे डाल दिया। उस गुफा के मुंह पर बड़े बड़े पत्थर रख दिए। वे आज तक वहीं पर रखे हुए हैं। प्रियो, यहोशू के जीवन काल के दौरान के युद्ध में एक ऐसा बड़ा चमत्कार हुआ जब पांच देश के राजा एकत्रित होकर यहोशू और इस्राएलियों से युद्ध करने के लिए इकट्ठे हो गए थे। राजा अदोनी सिदेक ने अपने साथ पांच देशों के राजा को मिला लिया था, यह सोचकर कि पांच देशों के राजा और उनकी सेना तथा उनकी शक्ति के आगे इजरायली और यहोशू हार जाएंगे, और एक विशालकाय युद्ध छिड़ गया। परंतु उस युद्ध में जहां पांच देश एक साथ जुट बनाए हुए थे, वहीं पर इजरायली अकेले थे, परंतु इस्राएलियों के साथ स्वयं परमेश्वर थे। तब इजरायली भी युद्ध के मैदान में कूद पड़े और उन्हें मारते गए। उसी दौरान परमेश्वर ने स्वर्ग से ओले बरसाए और जितना वे सब तलवार से ना मरे थे, ओलों के द्वारा नाश हुए। यहोशू के प्रार्थना करने के बाद उसने सूर्य और चंद्रमा को भी अपने जगह पर ठहरने के लिए कहा, जिस पर परमेश्वर ने यहोशू की प्रार्थना को स्वीकार किया। और बाइबल बताती है, उस दिन सूर्य चार पहर, मतलब पूरा दिन जिसमें चार पहर पूरा आता हो, तब तक वह अपने स्थान पर टिका रहा था। समय सब वहीं पर थम गया जब तक कि वे अपने शत्रुओं से बदला ना ले लिए। मूसा के बाद यहोशू के संग संग चलने वाला परमेश्वर आज उन सबों के साथ है जो उनकी प्रजा की अगुवाई करते हैं। आज आप किसी भी क्षेत्र में हो, किसी भी पोस्ट पर हो, परंतु आप परमेश्वर के राज्य के सुसमाचार को बता रहे हैं, अपनी गवाहियों के द्वारा भी आप परमेश्वर की महिमा कर रहे हैं, तो प्रियो, परमेश्वर आज आपके साथ भी है। मूसा के बाद यहोशू की जिम्मेदारी थी कि वो परमेश्वर की प्रजा इस्राएलियों को कनान तक लेकर जाए। आज हमारी भी जिम्मेदारी है कि हम भी परमेश्वर प्रभु यीशु मसीह के लोगों को स्वर्ग तक लेकर जाएं।
उन सारी आत्माओं को जिसे परमेश्वर ने चुना है, अपनी गवाहियों के द्वारा, सुसमाचार के द्वारा, अपनी गीतों के द्वारा और भी कई तरह की सेवकाई जो बाइबल के अनुसार हो, उसके द्वारा भी हम परमेश्वर के लोगों को परमेश्वर के राज्य के बारे में बता सकते हैं। उस समय के लोग युद्ध के दौरान संसारिक युद्ध में थे, परंतु आज हमारे समय में हमारा यह युद्ध कोई संसारिक युद्ध नहीं है। इफिसियों उसके छः के दस से बारह में, इसलिए प्रभु में और उसकी शक्ति के प्रभाव में बलवंत बनो। परमेश्वर के सारे हथियार बांध लो कि तुम शैतान की युक्तियों के सामने खड़े रह सको, क्योंकि हमारा यह मलयुद्ध लहू और मांस से नहीं, परंतु प्रधानों से और अधिकारियों से और इस संसार के अंधकार के हाकिमों से और उस दुष्टता की आत्मिक सेनाओं से है जो आकाश में है। इसलिए इस युद्ध के दौरान अपने को आत्मिक युद्ध के लिए तैयार करें। परमेश्वर के सारे हथियारों को ले जो हमें प्रार्थना, वचन और उपवास के दौरान मिलता है। पवित्र आत्मा की सहायता जरूर लें और यहोशु की तरह आगे बढ़ें, क्योंकि परमेश्वर ने जिस प्रकार यहोशु से कहा कि जैसा मैं मूसा के संग संग रहा वैसा ही तेरे साथ भी रहूँगा, और आज प्रभु यीशु हमें कहते हैं, जगत के अंत तक मैं सदैव तुम्हारे साथ हूँ। आशा करती हूँ इस वीडियो के द्वारा आप आशीषित हुए हैं। तो इस वीडियो को अब मैं यहीं पर समाप्त करती हूँ। अब मैं मिलती हूँ आपसे अपनी अगली वीडियो में। आप सभी भाई बहनों को प्रभु यीशु मसीह के नाम में जय मसीह की।
तो दोस्तों, कैसी लगी आपको स्टोरी कमेंट में लिख के बताइए। आगे ही ऐसी वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। जय मसीह की दोस्तों।